हेलो फ्रेंड्स, क्या आपका मीनोपॉज 40 साल से पहले आ गया है? यानी कि आपके महीने आने बंद हो गए और आपकी उम्र अभी 40 साल भी नहीं हुई है। ये तो बहुत बड़ी टेंशन की बात हो गई है कि आखिर मेरे महीने बंद क्यों हो गए हैं। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको प्री मैच्योर मीनोपॉज के बारे में बताने जा रही हूँ कि आखिर प्री मैच्योर मीनोपॉज क्या होता है। प्री मैच्योर मीनोपॉज का मतलब होता है कि यदि 40 साल से पहले आपके महीने आना बंद हो जाते हैं तो हम उसको प्री मैच्योर मीनोपॉज कहते हैं, क्योंकि जो मीनोपॉज की नॉर्मल उम्र है वो 50 साल के आसपास है और यदि 45 के आसपास आपका महीना चला जाता है तो हम उसे अर्ली मीनोपॉज कहते हैं। अब प्री मैच्योर मीनोपॉज यानी कि 40 साल से पहले महीना बंद हो गया है तो ऐसा क्यों हुआ, इसके क्या कारण हो सकते हैं, क्या लक्षण होंगे और इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, इस पूरे वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों पर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि प्री मैच्योर मीनोपॉज आखिर क्यों हो जाता है। मीनोपॉज आने का सबसे जो मोटा लक्षण है वो ये कि जैसे ही आपकी ओवरीज estrogen hormone बनाना बंद कर देती है तो आपको मीनोपॉज आ जाता है। तो ऐसा ओवरीज में क्या हो जाता है कि वो एस्ट्रोजन बनाना बंद कर देती है, क्योंकि नॉर्मल उसका काम है एस्ट्रोजन बनाना। तो कई स्थितियाँ ऐसी होती है कि जैसे ओवरीज को सर्जिकली निकाल दिया, यानी कि सर्जरी करके ओवरीज को ही निकाल दिया तो सर्जिकल मीनोपॉज बोलते हैं। लेकिन अगर आपके शरीर में ओवरीज ही नहीं है तो एस्ट्रोजन नहीं बनेगा और एस्ट्रोजन नहीं बनेगा तो आपका मीनोपॉज हो जाएगा। दूसरा, किसी किसी को कैंसर का पेशेंट होता है जो कीमोथेरेपी उसको दी जाती है या रेडिएशन उसको दिया जाता है जिसकी वजह से ओवरीज डैमेज हो जाती हैं, तो भी मीनोपॉज हो सकता है। तीसरा कारण होता है कि किसी किसी इंसान को मम्प्स जैसे वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है जो कि ओवरीज को ख़त्म कर देता है, तो उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है। मम्प्स के साथ साथ यदि एचआईवी और एड्स जैसी बीमारी हो जाती है वो भी अर्ली मीनोपॉज का कारण हो सकती है। कैंसर हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया। इसके अलावा एक नॉर्मल सी बात होती है, यदि आपकी मदर का, सिस्टर का या आपकी नानी का मीनोपॉज 40 साल के आसपास ही हो गया था तो हो सकता है कि आपको जेनेटिकली ये चीज़ इनहेरिटेड मिली हो और आपका भी मीनोपॉज 40 साल के आसपास हो जाएगा। तो इसमें आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन जो हो गया है उसको अपन मैनेज कर सकते हैं। किसी किसी लेडीज़ को ऑटो इम्यून डिजीज़ेस होती हैं, जैसे कि क्रोहन डिजीज़ हो गया, थायराइड की डिजीज़ हो गई, या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं। किसी किसी को आर्थराइटिस का प्रॉब्लम होता है तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है। तो ये कुछ ऑटो इम्यून डिजीज़ेस होती हैं जो कि ओवरीज को भी इफेक्ट करती हैं और ओवरीज भी बीमारी के चलते काम करना बंद कर देती हैं। ओवरीज की सर्जरी के साथ साथ ही यूट्रस रिमूवल की सर्जरी यानी कि हिस्टेक्टमी भी यदि होती है तो कई बार ओवरीज भी काम करना बंद कर देती है। जनरली ऐसा नहीं होता है, बट एक्सेप्शनल केसेस में कभी-कभी ऐसा हो सकता है। तो ये कुछ कारण थे जिनकी वजह से प्री मैच्योर मीनोपॉज हो सकता है। यदि प्री मैच्योर मीनोपॉज हो गया है, अब उसका आपके शरीर पर क्या-क्या फ़र्क पड़ेगा सबसे इंपॉर्टेंट है कि जैसे एस्ट्रोजन का लेवल कम होता है तो आपकी हड्डियाँ कमज़ोर होने का संभावनाएँ काफ़ी हद तक बढ़ जाती हैं, मसल्स कमज़ोर हो जाती हैं, स्किन का इलास्टिसिटी चला जाता है और इसके साथ ही आपका मूड का स्विंग्स बढ़ जाता है, इरिटेशन बढ़ जाता है, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, नींद कम आने लगती है, आपको यूरिनरी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आपको वजाइनल ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो सकती है और इसके साथ ही आपको इंसोमनिया के साथ इंसोमनिया हो सकता है और डिप्रेशन की शिकायत हो सकती है। इसके अलावा आपको साथ साथ हॉट फ्लशेस आ सकते हैं, यानी कि आपको गर्मी लगकर एकदम से पसीना आ सकता है और बाद में ठंड लग सकती है, जो कि बहुत सबसे कॉमन सिम्टम है मीनोपॉज का, हॉट फ्लशेस। हॉट फ्लशेस के साथ हमने बात करी डिप्रेशन की, एंजाइटी की, इंसोमनिया की, यूरिनरी प्रॉब्लम्स की। वजाइनल ड्राइनेस के साथ ही आपका स्किन का ड्राइनेस हो सकता है, माउथ का ड्राइनेस हो सकता है, आइज़ के अंदर रैशेज़ हो सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो मीनोपॉज के साथ जुड़ी हैं। तो यदि मीनोपॉज आपका जल्दी हो जाता है तो डेफिनेटली आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए और गायनेकोलॉजिस्ट के साथ ये सारी प्रॉब्लम्स आपको शेयर करनी चाहिए। आपकी गायनेकोलॉजिस्ट आपकी सारी प्रॉब्लम सुनकर उसके हिसाब से आपको मेडिसिन देता है, क्योंकि इतनी कम उम्र में यदि आपके महीने चले जाते हैं और एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाता है तो आपके शरीर पर काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए एस्ट्रोजन सप्लीमेंट दिया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एस्ट्रोजन के साथ ही साथ प्रोजेस्ट्रॉन का सप्लीमेंट भी दिया जाता है ताकि जो एस्ट्रोजन के साइड इफ़ेक्ट हैं उनको रोका जा सके। एस्ट्रोजन की आपको गोलियां दी जा सकती है, एस्ट्रोजन की वजाइना के अंदर लगाने वाली क्रीम होती है जिससे कि वजाइनल ड्राइनेस कम होती है। इसके साथ ही एस्ट्रोजन के पैचेस भी आते हैं जो कि आप अपनी बॉडी पर कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि थोड़ी-थोड़ी मात्रा में एस्ट्रोजन आपको बॉडी की रिक्वायरमेंट के अनुसार मिलता रहता है। इसके अलावा कंबाइंड इंजेक्शन्स भी आते हैं जिसमें एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और टेस्टोस्टेरोन के कंबाइंड इंजेक्शन होते हैं जो कि महीने में सिर्फ एक बार लगाया जाता है, जिससे कि आपकी बॉडी की एस्ट्रोजन की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। प्रोजेस्ट्रॉन साथ में होने से एस्ट्रोजन के साइड इफ़ेक्ट नहीं आते हैं और टेस्टोस्टेरोन का लेवल उसमें अच्छा होने के कारण आपकी हड्डियां और मांसपेशियां मजबूत बनी रहती हैं और आपकी सेक्सुअल डिज़ायर भी अच्छी बनी रहती है। जैसे ही आपको मीनोपॉज होता है तो एस्ट्रोजन के साथ विटामिन डी और कैल्शियम भी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कैल्शियम की गोलियां आती है, विटामिन डी के कैप्सूल्स आते हैं, वो आप ले सकते हैं। लेकिन डाइट में भी आपको इन सब चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करना ज़रूरी है, यानी कि आपको हैवी कैल्शियम डाइट आपको लेनी चाहिए, जैसे कि दूध है, छाछ है, दही है, पनीर है, चीज़ है, ये सारी चीज़ें आप आराम से अपने खाने में ऐड कर सकती हैं। योगा, मेडिटेशन, एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने लाइफस्टाइल में ऐड करना।
और इसके साथ ही अपने आप को खुश रखना और अपना ध्यान रखना, क्योंकि आपकी ज़िम्मेदारी, आपके शरीर की ज़िम्मेदारी आपकी ही है, किसी और की नहीं है। यदि आप अपनी केयर नहीं करती हैं तो दूसरा भी नहीं करेगा। तो जो चीज़ें आप अपने घर पर कर सकती हैं, यानी कि अच्छा पानी पीना, अच्छा खाना खाना, हरी सब्जियां, प्रोटीन, दूध, दही, छाछ, ये सब लेना आपकी ज़िम्मेदारी है। और उसके साथ जो सिम्टम्स आ रहे हैं उनको डॉक्टर के पास जाकर शेयर करना और डॉक्टर ने जो आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करी है उनको लेना, ये भी आप ही की ज़िम्मेदारी है। मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। यदि इससे रिलेटेड आपके कोई कोई सवाल हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।